नमस्कार दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही आसान ट्रिक के साद हम बना के लाए है और इसमें विश्व के सबसे बड़े देश बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नहीं दिया अधिश्यों सदिस राशियों पर विस्तर चर्चा की गई है कि इन तीनों को अब आपको कभ विश्व के सबसे बड़े देश बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नहीं दिया और अधिश्यों सदिस राशियों पर जिनको अब आपको कभी भी रतने किया वर्षेक्ता नहीं होगी हमारी ये ट्रिक इतनी आशान नहीं कि इस ट्रिक के सहार है आप विश्व के सबसे बड़े देश बंगाल की घाड़ी में गिरने वाली नहीं दिया और अधिस अधिस राशियों का असानी से याद रख सकते हैं तो प्रेंट सम्पात करते हैं अगर आप कॉंप्टिटिटिव एक्जाम की तयारी में लगे वे एस प्रेलवे या अधर कोई भी सिद्ध होती है तो फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दे कि हमारा है चैनल एजी एंड क्रेजी जी के ट्रिक्स अगर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी इस बेल आइकॉन को भी पुश करना ना बोलिए ताकि जो वीडियो से हमारे अपलोड होते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप तैयारी को अपनी बहतर कर सके तो फ्रेंट्स हम आज के वीडियो पर चलते हैं जिसमें बहुत ही फनी ट्रिक है और सबसे पहली ट्रिक है हमारी रुक चीन अब आभारत आ रुक चीन अब आभारत इस सेंटेंस के सारे विश्व की सबसे बड़े देशों को आप आसान जियात रख सकते हैं रुक चीन में रूस से बनेगा आपका रूस कर से बनेगा कनाडा चीन से चीन बनेगा आपका और से अमेरिका बा से ब्राजील आ से आस्ट्रेलिया और भा भारत से भारत तो फ्रेंट्स रुख चीन और आभारत ये सेंटेंस है विश्व के सबसे बड़े देश रूस कनाडा चीन अमेरिका ब्राजील और आस्ट्रीलिया आप इसे याद रख सकते हैं इसी सेक्वेंस में और कभी भी इन पर कुश्चिन बने तो आप इसका आसान से जवाब दे सकते हैं फ्रेंट्स हमारा जो दूसरा और सबसे आसान वाला ट्रिक है वो है ब्रह्मा की गोद में गंगा ये सेंटेंस के सारे आप बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली सबीन अदियों को याद रख सकते हैं ब्रह्मा की गोद में गंगा ब्रह्मा की गोद मे गंगा यह ऐसा सेंटेंस है जिससे बंगाल की खाड़ी में आने वाली या गिरने वाली सभी नदियों को आप याद रख सकते हैं ब्रह्मा से नदी का नाम जो आएगा वो आएगा ब्रह्मो पुत्रा की से कावेरी और कृष्णा दो नदिया है गोद से गुदावरी में से महानदी और गंगा से गंगा की छेव नदिया बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुक नदिया है तो friends यह हमारी second trick थी ब्रह्मा की गोद में गंगा इससे बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली 6 नदियों के नाम आप आसनिस याद रख सकते हैं ब्रह्मपुत्रा, कावेरी, कृष्णा, गोदावरी, महानादी और गंगा next trick है हमारी अदिश यहों सदिसराशियों पर जो कि science की trick है और इसमें आप अदिश यहों सदिसराशियों को आसनिसे याद रख सकते हैं यह trick है उसका दाल मास रेंट से आता है इस sentence के सारे आप अदिश यहों सदिसराशियों को आसनिसे याद रख सकते हैं कि उसका दाल मास रेंट से आता है यहां मास को हमने MS में convert किया है ताकि इससे हमारा जो ट्रिक को follow करना है वो easy हो जाएगा और आपको आसानी से याद रहेगा कि इसमें कौन-कौन सी आधी से हम सदस्राशिया बनती है तो friends ट्रिक को हम start करते हैं उसका दाल मास तो उसे उर्ज सर से समय कस से कार्य दा से दाब और ल से लंबाई तो उसका दाल से हमारा जो राशिया बनी वो आती है अधिस राशियों में उर्जा समय कार्य दाब और लंबाई इसके बाद next है मास रेंट से आता है तो में में से बना मास से बना स्पीड उसके बाद आता से आ से आतन और ता से ताब इस प्रकार अधिस राशियों को आप आसनी से याद रख सकते हैं इसमें रेंट से जो सब्द है वो silent है आपको इसे नहीं याद रखना है ये ट्रिक को flow में करने के लिए इस सब word का use किया गया है तो friends एक बार पेसे इस ट्रिक को देख लीजे उसका दाल मास रेंट से आता है यानि उसका जो दाल मास से किराया से आता है इस sentence के जहार आप आसानी से अधिस राशियों को याद कर सकते हैं उसे उर्जा, सर से समय, का से कार, दा से दाव, ल से लंबाई, मे, मास मिन्स द्रव्यमान, स स्पीड, स्पीड मिन्स गटी या इसे चाल भी कहते हैं आ से आतन और ता से ताप इस प्रकार ये जो अधिस राशिया है नो की नो आप आसानी से याद रख सकते हैं इस सेंटेंस के सारे कि उसका डालमास रेंट से आता है तो फ्रेंट्स आज के ये जो तीनो ही ट्रिक थी हमारी आपको किस प्रकार लगी कैसे लगी और इसमें कोई भी सुधा हो तो प्लीज कमेंट्स करके बताईएगा हमारा वीडियो आज का कैसा लगा इसके लिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भुलिए थैंक यो पर वाचिंग इस वीडियो हैंव नाइस दे